हेलो गाइस, तो welcome back आज की एक नई वीडियो के साथ। तो थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज हम बात करने वाले हैं किसी की भी लाइव लोकेशन ट्रैक करने की। तो अगर आप जानना चाहते हैं किसी की भी लाइव लोकेशन तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करें। So without wasting any more time let's begin. इसके लिए आपको सबसे पहले अपने गूगल मैप को ओपन करना होगा। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो ऊपर आपको प्रोफाइल का आइकॉन दिख रहा होगा, आपकी जो भी मेल पर डीपी डली होगी आपको डीपी शो हो रही होगी, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लोकेशन शेयरिंग पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर इस पर टिक करना होगा। टिक करने के बाद आपको यहाँ दूसरे वाले ऑप्शन पर टिक करना होगा। टिक करने के बाद आप जिस भी अपने कॉन्टैक्ट को मतलब शेयर करना चाहते हैं अपनी लोकेशन, आपको उसे सिलेक्ट कर लेना होगा। और जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस तरह का आपको एक ऑप्शन देगा, आप उसको अलाउ कर देना। और यहाँ पर आपका फ़ोन पावर सेविंग मोड पर नहीं होना चाहिए। तो अगर आपका फ़ोन पावर सेविंग मोड पर है तो आपको उसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए ऐसा लोडिंग हो, और लोडिंग होने के बाद जिसकी भी आप लोकेशन शेयर करना चाहते हैं तो उसका फ़ोन आपको दो मिनट के लिए लेना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप उस फ़ोन की लिंक अपने फ़ोन में फॉरवर्ड कर सकते हैं, अपने फ़ोन में सेंड कर सकते हैं। तो एक बार सेंड होने के बाद जब तक आप उस लिंक को दोबारा से ऑफ़ नहीं करोगे तब तक वो ऑफ़ नहीं होगी और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि आप उसके फ़ोन की लोकेशन देख रहे हैं। तो चलिए हम ले चलते हैं आपको दूसरे फ़ोन में और दिखाते हैं कि आप अपने फ़ोन में उसको कैसे देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम मैसेजिंग में आ जाते हैं। मैसेजिंग में आने के बाद देखिए यहाँ पर आपको लिंक शो हो रही है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे इस यूआरएल को तो आपको ये डायरेक्टली गूगल मैप पर ले जाएगा और वहाँ पर आपको उस फ़ोन की एग्जैक्ट लोकेशन दिखा देगा। देखिए ये आपको लोकेशन शो हो रही है, देखिए। और यहाँ पर आपको अपना उस फ़ोन की बैटरी भी दिखा रहा है। ये देखिए आप किसी भी फ़ोन की लोकेशन बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं घर बैठे और सामने वाले पर्सन को पता भी नहीं चलेगा। बस इस ट्रिक के लिए आपको उसका फ़ोन सिर्फ दो मिनट के लिए लेना पड़ेगा। एक बार आप जब उस फ़ोन की लिंक अपने पास शेयर कर लोगे तो उसके बाद उसके फ़ोन की अपन को ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये थी आज की ट्रिक, कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बने रहिए, तब तक के लिए मिलते हैं ऐसी ही एक और नई ट्रिक के साथ।